प्रभु परमेश्वर यीशु मसीह के नाम में प्रभात वंदन। प्रकाशित वाक्य उसका पहला अध्याय उसका तीसरी कलम। धन्य है वे जो इस भविष्यवाणी के वचन को पढ़ता है और वे जो सुनता है और इसमें लिखी हुई बातों को मानता है। मनुष्य जीवन का तीन भाग्य अवस्था का बारे में परमेश्वर का वचन में बताया गया है। पहली बात, जन्म लेना और मृत्यु, और मृत्यु के बाद। भजन संहिता का पुस्तक उसका बत्तीस अध्याय पहले कलम में बताया गया है, क्या ही धन्य है वो जिसका अपराध क्षमा किया है और जिसका पाप ढांप गया है। यीशु मसीह के द्वारा मिलने वाला पाप का मोचन के बल स्वरूप एक व्यक्ति परमेश्वर से जन्म लेता है। ये पहला भाग्य पदवी है। प्रकाशित वचन उसका चौदहवीं अध्याय उसका तेरहवीं कलम में बताया गया है, जो मुर्दे प्रभु में मरते हैं वे अब से धन्य है। परमेश्वर का कल्पना को पालन करके जीने वाला व्यक्ति परमेश्वर में मरता है। ये दूसरा भाग्य पदवी है। प्रकाशित वाक्य उसका बीस अध्याय उसका छह कलम में बताया गया है, धन्य और पवित्र वो है जो इस पहले पुनरुत्थान का भागी है। ऐसों पर दूसरी मृत्यु का कुछ भी अधिकार नहीं है। पृथ्वी में जन्म लेके मरे हुआ हर एक लोग जी उड़ेगा। वो दो समय पर होगा। यीशु मसीह का वापसी का आने का समय पर जी उड़ने वाला ही पहले पुनरुत्थान में भाग लेने वाला। वो लोग यीशु मसीह के साथ युगान युग अनंत काल में वास करेगा। जो पहले पुनरुत्थान में भागी ना है वो लोग दूसरा पुनरुत्थान में भागी लेगा। वो लोग का भाग आग और गंधक और जलने वाला अनंत यातना का स्थल है। इस बातों को समझकर जीवन को अच्छा भाग्य पदवी की ओर लेके आने के लिए परमेश्वर कृपा करे। प्रेमी दयालु खुदावंद परमेश्वर प्रभु जी, ये सुबह का समय के लिए हम तेरे धन्यवाद करता हूँ। आने वाले दिनों में हमारे जीवन को अपने आप को परखते हुए परमेश्वर आपकी दूसरी आगमन का तैयार के साथ हम हमारे जीवन को बिताने के लिए हमारे जीवन में कृपा कर। प्रभु यीशु मसीह के परिणाम से आमीन।